स्टूडेंट्स, आज आप, मैं आप लोगों को Exercise 5D बता रही हूँ। तो उसका फर्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों का है वो आपका बुक वर्क ही है। इसका, इसको आप लोग बुक में ही सॉल्व करके मुझे पिक भेजिएगा। तो इसमें हमको करना है, इस चैप्टर में हमको टेन, हंड्रेड, थाउजेंड इन्हीं तीनों डिजिट से ही डिवाइड करके सॉल्व करना है। तो आपका यहाँ है thirty two hundred divided hundred. तो आपको यहाँ पे थर्टी टू के बगल में भी आपका दो ज़ीरो है, डबल ज़ीरो है, डिवाइड भी करना है हमको डबल ज़ीरो हंड्रेड से। तो हम ये ज़ीरो ज़ीरो अगर कट कर देते हैं तो हमारा बचता है थर्टी टू। सेम यहाँ पे भी sixty nine thousand divided thousand, तो यहाँ पे ट्रिपल ज़ीरो है तो यहाँ पे भी सिक्सटी नाइन आपका रहेगा। शेष थ्री थाउजेंड डिवाइडेड हंड्रेड मतलब ये आपका हो जाएगा थर्टी। फिर six lakh twelve thousand divided thousand, तो यहाँ पे भी आपका सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व बचेगा क्योंकि ट्रिपल ज़ीरो है, ट्रिपल ज़ीरो तीन दो मतलब अप डाउन में कट हो जाएगा। यहाँ पे है फिफ्टीन थाउजेंड डिवाइडेड थाउजेंड, तो यहाँ पे आपका बचता है फिफ्टीन। फिर ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइडेड थाउजेंड मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी में फोर ज़ीरो है, डिवाइड करना है थाउजेंड से, तो थ्री ज़ीरो ही कट होगा तो एक ज़ीरो बचेगा, मतलब हमको ट्वेंटी लिखना है। फिर सेवन एट्टी डिवाइडेड टेन मतलब हमको यहाँ पे सेवेंटी एट लिखना है। फिर ninety two thousand divided thousand, तो आपका आ जाएगा ये नाइन्टी टू। अब क्वेश्चन नंबर टू है, divide the following numbers by ten and write the quotient and reminder. सारे जो है one two three four five six seven eight, question number two में eight question number of question है, तो आपका सारे एट क्वेश्चंस को आपको टेन से ही डिवाइड करना है और साइड में आंसर में लिखना है क्वोशेंट इक्वल टू इतना और रिमाइंडर इतना। तो हम पहले से वाला सॉल्व करते हैं थ्री हंड्रेड नाइन्टी एट, टेन से डिवाइड करेंगे तो थ्री हंड्रेड नाइन्टी एट को हम टेन से डिवाइड करते हैं तो टेन थ्री ज़ा थर्टी, यहाँ लिख दिए, हमारा पास आया नाइन, थर्टी नाइन में से थर्टी माइनस किए तो नाइन बचता है, ये थ्री माइनस थ्री कट हो गया, फिर हम एट को लिए, अब टेन नाइन जा नाइन्टी, तो ये आपका एट बचेगा, नाइन में से नाइन माइनस हो गया ज़ीरो बचा। अब हमारे पास यहाँ पे एट बचता है, तो हमारे आपका यहाँ पे क्वोशेंट इक्वल टू क्या लिखेंगे, थर्टी नाइन और रिमाइंडर इक्वल टू एट, क्योंकि यहाँ पे एट लास्ट में है तो ये हो गया आपका रिमाइंडर। ऐसे ही आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर बी है eight hundred ninety four by ten, eight hundred ninety four, तो एट्टी नाइन को लिए तो टेन एट जा एट्टी, एट्टी नाइन में से नाइन एट्टी माइनस किए तो नाइन आया, ये आपका हो गया फोर, मतलब नाइन्टी फोर। फिर टेन नाइन जा नाइन्टी फोर, तो फोर आपका क्या हुआ? रिमाइंडर। तो quotient equal to eighty nine and remainder equal to four. ऐसे आपको सारे क्वेश्चंस को टेन से डिवाइड करना है। अब मैं क्वेश्चन नंबर सी बता दे रही हूँ जो फोर डिजिट का है, और क्वेश्चन नंबर एच बता रही हूँ, तो वो one lakh sorry twelve thousand three hundred forty five है। ये दोनों मैं बता दे रही हूँ, और बाकी जो बचा है डी ई एफ जी उसको आप लोग खुद से सॉल्व करिएगा, बट इसको कॉपी में सॉल्व करना है। सी है वन ज़ीरो वन वन मतलब वन थाउजेंड इलेवन, इसको डिवाइड करना है हमको टेन से। वन वन तो ये आ जाएगा टेन वन जा टेन, कट हो गया। अब ये वन आया, अब यहाँ वन है और यहाँ टेन है तो ये तो जाएगा नहीं, इसलिए हमको यहाँ पे कोई भी हम जब भी हम double digit two digit two numbers को नीचे लिखते हैं डिवाइड में, तो यहाँ पे क्वेश्चन में एक ज़ीरो लगाते हैं। इससे ये जो वन है यहाँ पे हम लिखेंगे, तो ये आपका बन गया इलेवन। अब टेन वन जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी नहीं जाएगा, टेन वन जा टेन। इलेवन में से टेन को माइनस कर दिए तो वन आया, वन माइनस वन मतलब ज़ीरो। तो क्वोशेंट इक्वल टू आपका hundred and one and remainder equal to one. अब है क्वेश्चन नंबर एच, तो क्वेश्चन नंबर एच है आपका twelve thousand three hundred forty five by ten. Ten one जा टेन, ट्वेल्व में से टेन गया टू, वन माइनस वन। अब हम लिखेंगे थ्री, बन गया ट्वेंटी थ्री। टेन टू जा ट्वेंटी थ्री, यहाँ फोर लिख दिए, टेन थ्री जा थर्टी फोर, फिर ये फाइव बचा है अभी फाइव लिख देंगे, टेन फोर जा फोर्टी। ये आपका रिमाइंडर कितना हुआ फाइव। तो हम आंसर में लिखेंगे quotient equal to one two three four and remainder equal to five. अब क्वेश्चन नंबर थ्री में भी वही सेम है, divide the following numbers by hundred. अभी सारे जो नंबर्स दिए गए हैं उसको हमको सबको ही हंड्रेड से डिवाइड करना है। तो नाइन ट्वेंटी फाइव को हम बता रहे हैं, Question number three, nine twenty five divided hundred. Nine twenty five, nine hundred, hundred into nine हो जाएगा आपका नाइन हंड्रेड फाइव और ये टू, नाइन माइनस नाइन मतलब ज़ीरो। आपका क्वोशेंट हो गया नाइन एंड रिमाइंडर हो गया ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से छोटा है इसलिए ये सेकंड स्टेप में डिवाइड नहीं होगा। अब question number, question number three का ये फर्स्ट है मतलब ए है। क्वेश्चन नंबर बी में three four nine eight by hundred, three four nine eight, तो थ्री डिजिट लेंगे, हंड्रेड है, थ्री हंड्रेड थ्री ज़ा three hundred, three hundred forty nine में से थ्री हंड्रेड माइनस करेंगे तो आपका बचेगा forty nine, three minus three cut हो गया और हम यहाँ पे एट लेंगे, four nine four hundred, hundred four ज़ा four hundred, eight nine four minus four zero, तो आपका यहाँ पे भी क्वोशेंट आ गया थर्टी फोर और रिमाइंडर हो गया नाइन्टी एट, क्योंकि हंड्रेड से नाइन्टी एट छोटा है इसलिए ये डिवाइड नहीं होगा। इस तरह आप पूरे क्वेश्चंस को अपने कॉपी में सॉल्व करिएगा, सॉल्व करके उसका व्हाट्सएप में मुझे क्लास ग्रुप में मुझे पिक सेंड करिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर भी सेम है, divide the following numbers by thousand. तो इसको जैसे हमने टेन से डिवाइड किया फिर हंड्रेड से डिवाइड किया, अब इसको हम लोग थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर का भी मैं फर्स्ट बता दे रही हूँ, three eight five six by thousand. तो थ्री एट फाइव सिक्स को हम डिवाइड करेंगे थ्री थाउजेंड, थाउजेंड थ्री जा थ्री थाउजेंड, तो six five eight three minus three मतलब ज़ीरो हो गया। तो क्वोशेंट हो गया ओनली थ्री और रिमाइंडर हो जाएगा एट हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, क्योंकि ये थाउजेंड से ये छोटा है इसलिए डिवाइड नहीं होगा। अब question number B, fifty one zero five eight by thousand. तो fifty one zero five eight, three digit को लेंगे मतलब फाइव से डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे, five zero zero five zero zero five zero zero five one जा फाइव, तो five thousand one hundred five को हम माइनस करेंगे फाइव थाउजेंड से, तो वन हंड्रेड फाइव आ जाएगा, फाइव माइनस फाइव आपका ज़ीरो। अब हम यहाँ से लेंगे एट, थाउजेंड वन जा थाउजेंड, एट फाइव टेन में से टेन माइनस हो गया तो आपका ज़ीरो। क्वोशेंट हो गया फिफ्टी वन और रिमाइंडर हो गया fifty eight.
तो ऐसे आप लोग पूरे exercise 5D first question आप लोग बुक में ही सॉल्व करिएगा, बाकी सेकंड थर्ड एंड फोर्थ इसको कॉपी में सॉल्व करेंगे। सेकंड में आपको हर क्वेश्चन को ही, हर नंबर्स को ही टेन से डिवाइड करना है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड में मैं दो बता दी हूँ, बाकी सबको आपको हंड्रेड से डिवाइड करना है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर में divide the following numbers by thousand, तो थाउजेंड से डिवाइड करना है और जो क्वोशेंट और रिमाइंडर आएगा उसको आंसर में इस तरीके से लिखना है जैसे मैंने लिखा हुआ है। तो आप लोग इसको कॉपी में कंप्लीट करके क्लास ग्रुप में अपना कॉपी का पिक सेंड करिएगा।